ये देखिए गाइस छोटी कुमारी को आ गए वाटरफॉल के सिर्फ एंड तक। ये गाइस ये देखिए कितना नज़ारा मस्त लग रहा है।
दोस्तों तो अभी हम जा रहे हैं darjeeling rock garden देखने के लिए, जो कि आप देख सकते हैं जर्नी कितना खूबसूरत और कितना अच्छा नज़ारा है। तो rock garden के बारे में गाइज हम देखे थे वेबसाइट पे, काफ़ी अच्छा और काफ़ी बेस्ट जगह है। इसी के बारे में अभी हम आपको rock garden के बारे में बताने जा रहे हैं, जो कि अभी हम जर्नी कर रहे हैं। darjeeling के rock garden को बार बोटी के rock garden के नाम से भी जाना जाता है और darjeeling जाने वाले हर पर्यटकों को इस एक बार rock garden जरूर देखना चाहिए। यह गार्डन हरी चाय और बागानों से घिरा हुआ है और घाटी का सुंदर दृश्य प्रस्तुत करता है। और गाइज पार्क के अंदर एक आश्चर्यजनक रॉक झरना रॉक झरना भी है और एक झील भी है, जिसको आप देखने से काफ़ी मनमोहक दृश्य हो जाएंगे और आश्चर्यजनक दृश्यों का आनंद ले सकते हैं। तो चलिए गाइज अभी rock garden चलते हैं और rock garden का दृश्य आपको फुल टू दिखाएंगे, कितना अच्छा rock garden है। अगर आप darjeeling आते हैं गाइज तो ज़रूर देखिए, काफ़ी फीट नीचे, चार हज़ार फीट नीचे आपको मिलेगा rock garden देखने के लिए और काफ़ी पहाड़ी से गुजर कर जाना पड़ता है। और इन ऊपर के पहाड़ियों से जब देखेंगे rock garden का अच्छे से नीचे का दृश्य तो लगेगा स्वर्ग का नज़ारा दिखेगा। तो चलिए फिर मिलते हैं rock garden में।
आते टाइम जाएंगे क्या गाइस? तो अभी आ चुके हैं वाटरफॉल के पास। देखिए गाइस कितना चार हज़ार फीट नीचे, ये देखिए गाइस चार चार हज़ार फीट नीचे अभी हम आए हैं वाटरफॉल देखने के लिए। ये नज़ारा देखिए गाइस, क्या मस्त नज़ारा है, ये क्या ज़बरदस्त नज़ारा है गाइस। देखिए क्या वाह, क्या ज़बरदस्त लग रहा है। ये देखिए गाइस क्या इतना खुशी हो रहा है गाइस, इतना खुशी हो रहा है, नज़ारा का अंदाज़ा नहीं लगा सकते गाइस। और इधर देखिए गाइस, इधर से एंट्री हो रहा है। ये देखिए कितना फीट नीचे है, कितना फीट नीचे है, देखिए कितना ऊपर से ये झरना नीचे गिर रहा है। और ये छोटी को देखिए कैसा लग रहा है छोटी,
वाइट वाइट पानी पूरा वाइट वाइट देखना मस्त स्पीड में आ रहा है। हम उसमें बैठे थे तो उसके साथ ही
<laughs> बहुत अच्छा लग रहा है ना। तो गाइस ये नज़ारा देखिए कैसा लग रहा है, आप लोग सब ज़रूर बताइएगा गाइस। ये नज़ारा आपको काफ़ी मस्त, काफ़ी सुनहरा लगता है। और ये अभी हम ऊपर भी जाने वाले हैं, तो आपको ऊपर का भी सीन हम दिखाएंगे गाइस। और ये देखिए क्या स्वर्ग जैसा नज़ारा लग रहा है, जैसा लग रहा है कि हम लोग सब जम्मू में आ गए हैं। ये देखिए गाइस, ऐसा वाटरफॉल हम कभी भी नहीं देखे थे लाइफ में गाइस, आज हम नेचुरली देख रहे हैं। हम छोटी और सभी लोग आए हैं एंजॉय करने के लिए। हम छोटी और पार्टनर भी मिल गया है, तो हम सबका ट्रेवल में भी थोड़ा कम होगा। और देखिए छोटी भी है और हम लोग सब अभी जा रहे हैं। इधर देखिए नज़ारा कितना ज़बरदस्त नज़ारा है। और ये नज़ारा देखिए गाइस, ये भी नज़ारा कितना ज़बरदस्त लग रहा है गाइस, वाह। यहाँ पर तो लगता है क्या नज़ारा है। अभी चलिए और भी हम आपको दृश्य दिखाते हैं, अब चलते हैं गाइस। देख सकते हैं गाइस कितना नज़ारा मस्त है। और वाटरफॉल देखने के लिए अब हम फिर ऊपर की ओर निकल चुके हैं। ये देखिए हम और छोटी कितना ऊंचाई है, देखिए पैर दर्द हो, काफ़ी पैर पाँव दर्द भी हो रहा है, सच बात है।
पैर दर्द हो रहे हैं, ऊंचा है ना तो ऊंचा चढ़ने में पैर दर्द हो रहा है।
अभी चलिए ऊपर की ओर गाइस, ऊपर की ओर भी दिखाते हैं नज़ारा। इतना ज़बरदस्त है नज़ारा कि आप सब सोच भी नहीं सकते हैं। तो चलिए ऊपर चलते हैं। तो देखिए ऊपर की ओर हम अभी एक ही फ्लोर आए हैं, मतलब एक ही सीढ़ी आए हैं। अभी कितना सीढ़ी बाकी है देख सकते हैं। और ये देखिए ये एक फ्लोर आ गए हैं। अभी हम वहीं से फ़ोटो लिए थे और वीडियो भी लिए थे। अभी चलते हैं ऊपर की ओर फिर। नज़ारा ज़बरदस्त है नज़ारा गाइस।
हम लोग यहाँ से देखे थे ना, तो यहाँ से बीच में
हाँ हाँ यहाँ से यहाँ से ये देखिए गाइस, यहाँ पर भी वाटरफॉल दिखता है आपको, नीचे से भी दिखाए थे। ये हम ऊपर का दृश्य दिखाते हैं गाइस। ये देखिए क्या नज़ारा ज़बरदस्त है गाइस, देखिए। अभी हम आ चुके हैं, देखिए गाइस आप बोल सकते हैं चौथे फ्लोर बोल सकते हैं, या तो चौथे सीढ़ी पे हम पार कर चुके हैं। और ये चौथा सीढ़ी का झरना दिखा रहे हैं देखिए। और देख सकते हैं गाइस, और छोटी का चलते चलते हालत ख़राब हो गया है पूरा। बोल रहा है कि थोड़ा हालत ख़राब के अब रुक जाते हैं, अब रुक जाते हैं। हम बोले चलो ना अभी यार, अभी और आगे चलना है, इतना ही दूर नहीं।
मजा आएगा
ओ तो क्या फुल मज़ा आएगा। ये देखिए गाइस क्या ज़बरदस्त, वाह। ये देखिए गाइस क्या मोमेंट है, क्या मस्त मोमेंट है।
है ना। यहाँ
ये देखिए देखिए गाइस दो दो बॉडीगार्ड आगे आगे जा रहे हैं और हम सब अभी पीछे पीछे जा रहे हैं। ये छोटी का बॉडीगार्ड है, ये देखिए, ये
मैंने बुलाया स्पेशल फोन करके।
स्पे, स्पेशल बुलाया छोटी अपने बॉडीगार्ड को। देखिए ये आ गए हैं आपको गाइस छठे फ्लोर, जो कि आप आप देख सकते हैं नीचे कितना छोटा छोटा दिख रहा है। और ये देखिए गाइस हम आ चुके हैं एंड सीढ़ियों पर। और ये देखिए सबसे लास्ट सीढ़ी है। और ये हम देखिए सबसे नीचे का नज़ारा दिखा रहे हैं। और ये ऊपर का नज़ारा देखिए, ये ऊपर का नज़ारा है, यहीं पर जाके एंड हो जाता है। और ये नज़ारा देखिए जैसे लग रहा है एकदम बाबा भोलेनाथ का दृश्य में यहीं पर एकदम स्वर्ग का लुत्फ उठा सकते हैं गाइस। ये देखिए कितना अच्छा सीन लग रहा है।
ये देखिए छोटी कुमारी को। और ये ऊपर का दृश्य देखिए गाइस, कितना मस्त नज़ारा लग रहा है। ये देखिए ऊपर का दृश्य। तो देखिए चलते चलते इसका हालत है ना सब पंचर हो चुका है, बोले कि अब हम नहीं जा पाएंगे। ये देखिए गाइस क्या मस्त नज़ारा है, ये देखिए। और ये नज़ारा दिखाते हैं, वाह। ये देखिए, ये हम आ गए आपको पाँच हज़ार फीट ऊपर। ये गाइस तो अभी हम रेस्ट कर रहे हैं और ये सब अभी पीछे ही है, इस सब का टांग दुख चुका है और बैठ चुका है। तो अभी आ रहे हैं धीरे धीरे एकदम। यहाँ पर रेस्ट का भी जगह भी है तो हम थोड़ा रेस्ट कर लेते हैं गाइस। काफ़ी हम भी थक गए हैं और ये सब भी आ रहे हैं अभी कितना पीछे है देखिए। तो ये सब देखिए मोमेंट, आप बहुत जल्दी नीचे आ जाएंगे। काफ़ी अच्छा जगह है, अगर आप darjeeling में आ रहे हैं गाइस तो बहुत मस्त जगह है। darjeeling आए तो rock garden जरूर देखिए गाइस। ये rock garden काफ़ी ज़बरदस्त, काफ़ी मस्त है। और इन सबको देखिए काफ़ी थक चुका है और ये सब भी अभी रेस्ट करने वाले हैं। ये गाइस आइए आपको rock garden दिखाए हैं, कैसा लगा ये rock garden जरूर बताइएगा गाइस। ये darjeeling का rock garden है, हमको तो बहुत अच्छा लगा और आशा है कि आप लोग सबको भी बहुत अच्छा लगा होगा गाइस, काफ़ी मस्त लगा होगा। ये देखिए क्या मस्त मस्त नज़ारा है और क्या वाटरफॉल है गाइस। तो आप लोग सब कभी darjeeling आइए गाइस तो rock garden जरूर देखिए, काफ़ी मज़ा आएगा गाइस। तो आज आप फिर चलते हैं गाइस नेक्स्ट लोकेशन पर, और भी अच्छा अच्छा दृश्य आपको मिलेगा देखने के लिए। अगर अच्छा लगा है गाइस तो आप लोग सब हमारे संडे व्लॉग रंजीत को लाइक करिए, शेयर करिए। ऐसे ऐसे नज़ारा और भी दिखाएंगे गाइस। और भी चलिए दूसरा लोकेशन पर चलते हैं, बहुत अच्छा लगेगा गाइस।
तुम्हारे बिना अब न जीना गवारा, हमारे गज़ल है तसव्वुर।